हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे IND vs PAK Dream11 stats plus info, यानी इंडिया और पाकिस्तान के मैच की जो बिगेस्ट राइवलरी है वो आज से होने वाली है स्टार्ट, क्योंकि भारत का मैच आज पाकिस्तान से है। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का मैच नंबर सोलह और सुपर ट्वेल्व स्टेज का मैच नंबर फोर। उम्मीद करूंगा आपने कल सभी को ओपोनेंट्स को धो डाला बहुत अच्छे से। काफी अच्छी हमारी टीम थी, कप्तानी देना डिवोन कॉनवे को बहुत अच्छा विकल्प था। अगर आपने मेरी वीडियो देखी थी, मैंने क्लियर बताया था क्यों सेंटनर इंपॉर्टेंट है और क्यों वो अच्छा कर सकते हैं। मैंने आपको ये भी बताया था कि देखो बारिश होने की चांसेस की वजह से ऑस्ट्रेलिया के बॉलर ज़्यादा रखे, अदरवाइज ज़रूर हम यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट को भी रखते, लेकिन आपको मैंने ऑप्शन दी थी लॉकी फर्गसन या ट्रेंट बोल्ट। आप में से बहुत लोग 682 पॉइंट्स भी लेके आए, वैसे तो 640 ही मोर देन इनफ था, लेकिन 682 वाज आइसिंग ऑन केक, क्योंकि 7, 10, 15 लोगों में भी आप एक रैंक लेके आते। मज़ा आ गया कॉनवे की इनिंग्स से। आज भी कुछ वैसा करेंगे। बहुत अच्छी स्टार्ट हुई है वर्ल्ड कप को, क्वालिफायर स्टेज बहुत अच्छा गया। इंडिया पाकिस्तान बड़ा मैच, बड़ी जीत इस मैच में ट्राई करेंगे। एनालिसिस में आपको एक्स्ट्रा स्टैट्स देने वाला हूं, एक्स्ट्रा एफर्ट्स मैंने आपके लिए किए हैं। ये प्लेयर्स का ऑस्ट्रेलिया में क्या रिकॉर्ड है वो भी मैंने लिखा है आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो फुल देखना, बड़ा मैच है, 40 करोड़ की ग्रैंड लीग है, तभी आप बेस्ट कर पाओगे। अगर इस वीडियो पे सुबह तक, सुबह के 6 बजे तक 7000 लाइक पूरे हो जाते हैं, कर सकते हो, कल भी आपने अच्छे से किए हैं, तो ये यहाँ पे आपको ग्रैंड लीग की स्पेशल वीडियो भी देने वाला हूं मैं। 7000 लाइक का हम टारगेट रखेंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको बता दूं, जो लोग नए हैं हमारे चैनल में नहीं जुड़े, ये वर्ल्ड कप हमारा बहुत अच्छा जा रहा है, रेगुलरली हम विन कर रहे हैं। अगर आप मुझे नहीं जानते, आप मेरी प्रोफाइल देख सकते हो, मेरी प्रोफाइल में आपको अच्छा खासा स्किल स्कोर देखने को मिल जाएगा, साथ ही में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा अच्छा खासा विन परसेंटेज। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे 85,000 कॉन्टेस्ट में मैंने बहुत ज़्यादा विन किए हैं, ये आपको देखने को मिल जाएगा मेरा विन परसेंटेज अच्छा खासा। तो वेट मत करो, जल्दी से टेलीग्राम में जुड़ जाओ। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और टॉप के कमेंट में भी, सबसे ऊपर के कमेंट में। कभी आपसे कोई पैसा नहीं मांगा जाएगा। 2,20,000 लोग जुड़ चुके हैं, आप यहाँ पे वेट ना करो, उनके साथ जुड़ जाओ, वो कमा रहे हैं, आप भी कमाओ। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज, यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि वीडियो तो यहीं आएगा। बेल आइकन प्रेस कर दो, सब्सक्राइब कर लो, बेस्ट से बेस्ट करेंगे इस मैच में। इंडिया पाकिस्तान की मैच लाइक कर दो अगर चाहते हो इंडिया ये मैच जीते। अगर बाई चांस कोई पाकिस्तान का फैन देख रहा है, क्योंकि कई बार क्या होता है वहां की ऑडियंस भी देखती है, मेरे साथ पास्ट में ऐसा हुआ है, तो भाई अगर पाकिस्तान वालों तुम यहाँ पर टक्कर देना चाहते हो तो तुम भी लाइक कर दो, क्योंकि भाई टक्कर का मैच हम भी चाहते हैं। वेन्यू की बात करें, एमसीजी मेलबर्न आइकॉनिक स्टेडियम। लेकिन जब भी एमसीजी का नाम सुनोगे हमेशा एक बात याद रखना, वर्ल्ड का वन ऑफ द सबसे बड़ा स्टेडियम। सामने की बाउंड्रीज आराम से 80 से 85 मीटर हैं, ठीक है, आराम से, इससे ज़्यादा भी हो सकती है क्योंकि कई बार बाउंड्रीज अंदर ले आते हैं, इतना बड़ा ग्राउंड है। इससे आपको क्या पता लगता है, स्ट्रेट बाउंड्रीज क्लियर करना टफ है, बॉलर्स गेम में रहते हैं, स्पिनर्स गेम में रहते हैं, ठीक है। ऐसा विकेट है जहां पे स्पिनर्स, फास्ट बॉलर्स, बल्लेबाज हर कोई गेम में है, पूरा न्यूट्रल विकेट है। मैं आपको प्रूफ भी करूंगा नीचे। लेकिन इसकी एक बात जो मैं आपको बताना चाहता हूं डायमेंशंस के बारे में, ground with probably biggest straight boundaries but has big gaps. ऐसे प्लेयर जो गैप ढूंढते हैं, अच्छा करते हैं।
निक लार्किन नाम याद है, मैंने आपको बिग बैश में मेलबर्न स्टार के मैच में बोला था 10 से 12 परसेंट यहाँ पे सिलेक्शन नहीं था, कोई नहीं लेगा उनको, हर मैच में फेल हो रहे थे। इस ग्राउंड पे बहुत अच्छा किया था उन्होंने। क्यों? गैप फाइंडर हैं। आज कौन गैप फाइंडर हो सकता है? क्या के राहुल गैप फाइंडर है? कह सकते हो। क्या बाबर आजम गैप फाइंडर है? बिल्कुल बाबर आजम गैप फाइंडर है, लेकिन सबसे बड़े गैप फाइंडर हैं विराट रन मशीन कोहली। ठीक है, ध्यान रखना है। रिसेंट रिजल्ट्स देखने वाले हम बीबीएल के यहाँ काफी मैचेस हुए हैं इस साल, आप यहाँ पे सारे मैचेस देख सकते हो। ऑस्ट्रेलिया की डोमेस्टिक टी ट्वेंटी, ये लास्ट ईयर के अंदर के ही मैचेस हैं। Average scoring match, average scoring match, average scoring match आपको देखने को मिला, ठीक है। विकेट्स 15 में से 9 फास्ट, 8 में से 6 फास्ट, 9 में से 4 फास्ट, लेकिन स्पिनर्स को भी विकेट्स मिल रहे हैं, देखते जाओ। यहाँ पे तो इनफैक्ट स्पिनर को ज़्यादा विकेट मिल गए, यहाँ भी स्पिनर्स को 2 विकेट, 5 फास्ट को, यहाँ बराबर फास्ट स्पिन को विकेट। अगले मैच में अगेन फिर स्पिन को ज़्यादा विकेट। अगले मैच में स्टार्स हरिकेन्स का मैच हुआ था, मैक्सवेल इस मैच में बॉर्नवीटा पी के आए थे घर से, या फिर पता नहीं क्या खाकर आए थे, च्यवनप्राश खाई होगी भारत की, 150 मार दी थी उन्होंने इस मैच में, ठीक है। Then Marcus Stoinis ने भी इसमें अच्छी हिटिंग करी थी, मुझे याद है ये मैच, क्योंकि हमारे कैप्टन वाइस कैप्टन थे वो। बाकी ये वाले मैच में आपको बता दूं अच्छे स्कोरिंग फिर से हुई। इन मैचेस में बाउंड्रीज थोड़ी अंदर ले आए थे, स्क्वायर बाउंड्रीज इन पर्टिकुलर, ध्यान रखना, ठीक है। जिसको नहीं पता, अगर ये मैदान है, सीधी की बाउंड्रीज क्या हुई, अगर यहाँ पे बल्लेबाज खड़ा हुआ है, कितनी अच्छी ड्राइंग है मेरी, ये है स्ट्रेट बाउंड्रीज और ये आपके लिए हुई स्क्वायर बाउंड्रीज, राइट और लेफ्ट पे, ठीक है। टोटल विकेट इस मैदान पे 100 गई, 58 फास्ट को, 38 स्पिन को, तो स्पिन भी कम नहीं कर रहा, स्पिन भी यहाँ पे अच्छा कर लेता है। इंटरनेशनली यहाँ पे 18 और 20 फरवरी 2022 को इसी साल मैच हुए, वैलेंटाइन दिन के 4 दिन बाद, जब आप यहाँ पे घूम के आए थे ना अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, उसके 4 दिन बाद यहाँ पे श्रीलंका ऑस्ट्रेलिया खेल रही थी। और यहाँ पे आपको बता दूं 139 श्रीलंका ने की है, 143 ऑस्ट्रेलिया, इजी चीज। यहाँ पे श्रीलंका ने ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया 20 फेब को। कुसाल मेंडिस ने इस मैच में 50 मारी थी। तो टोटल 12 में से 7 फास्ट, यहाँ 11 में से 7 फास्ट, लेकिन 23 में से टोटल 14 फास्ट को 5 स्पिन, जबकि श्रीलंका के पास स्पिन बॉलर ज़्यादा हैं। बट इस मैच में क्या ड्राई विकेट देखने को मिलेगी? अगर ड्राई विकेट देखने को मिल गई, स्पिन टू विन हो सकता है। बड़ा ग्राउंड है, स्पिनर्स को भी विकेट मिलती है। इंटरनेशनली यहाँ पे दोस्तों 15 मैचेस खेले गए हैं, 15 इंटरनेशनल टी ट्वेंटी हुए हैं। पहले बल्लेबाजी करने वाली 5 मैच जीती है, चेजिंग टीम 9 मैच जीती है, नो रिजल्ट एक बार ही हुआ है। हाईएस्ट यहाँ पे स्कोर किसने किया है? भारत ने 2016 में एक सौ चौरासी पे 3 मारे थे, रोहित ने 60 किए थे, विराट ने 59 not out. लेकिन लोएस्ट भी इंडिया का है, चौहत्तर पे 10, 2008 का मैच। सिर्फ दिनेश कार्तिक आज के प्लेयर हैं जो उस मैच में खेल रहे थे। सिंगल डिजिट पे पूरी टीम इंडिया की लुढ़क गई थी, केवल इरफान पठान ने 26 रन किए थे। अच्छे से मुझे ये मैच मैच बहुत अच्छे से इनफैक्ट याद है, हालांकि तब मैं केवल 10 साल का था, बट फिर भी याद है। एवरेज रन्स की मैं बात करूं अगर दोस्तों, अगर आप यहाँ पे ना एवरेज स्कोर देखोगे जो एक विकेट के लिए बन रहा है 22.8, कौन बताता है आपको ये स्टैट? ये आपको मैं बता रहा हूँ स्पेशली, क्योंकि एक अगर विकेट जा रही है 22 रन के लिए, हालांकि रनआउट भी हो सकती है, बट अगर बॉलर को जाए 25 पॉइंट बॉलर को, लेकिन वही अगर एलबीडब्ल्यू बोल्ड है 33 पॉइंट बॉलर को। तो यहाँ पे चाहे बड़े बल्लेबाज दिखें, विराट कोहली, रोहित शर्मा, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, बहुत बड़े बड़े बल्लेबाज है दोस्तों आज के मैच में, सूर्य कुमार यादव, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि गेंदबाजों को इग्नोर कर देना, वहीं गेम बनेगी। एवरेज स्कोर यहाँ 142 करके आ रहा है पहले बल्लेबाजी करते हुए। दोस्तों यहाँ पे रन्स में इस वेन्यू पे विराट कोहली तीन मैच में नब्बे रन है, एवरेज ऑफ 90, एक हाफ सेंचुरी है जिसमें 59 not out था। रोहित शर्मा चार मैच में 68, एक मैच में 60 था, बाकी में एक दो में तो बल्लेबाजी ही नहीं करी, ठीक है, क्योंकि उस टाइम पे रोहित ओपनिंग नहीं करते थे। भुवनेश्वर कुमार इस ग्राउंड पे एक मैच में दो विकेट। इंडिया और पाकिस्तान के हेड टू हेड रिकॉर्ड ग्यारह बार खेली है Pakistan India T twenty internationals में, आठ बार मिली है जीत इंडिया को, पाकिस्तान को मिली है तीन बार जीत। हालांकि पिछला तीन मैचेस में दो बार पाकिस्तान जीता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। हेड टू हेड में विराट कोहली ने नौ मैच में चार सौ छह रन किए हैं, इनकी जो हाफ सेंचुरीज है चार आई हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बढ़िया विराट का। रिजवान थ्री मैच one ninety three, ninety six point five की एवरेज, दो हाफ सेंचुरीज, इंडिया को बहुत अच्छा खेलते हैं। रोहित दस मैच एक सौ दस, इनका पाकिस्तान के सामने रिकॉर्ड खराब रहा है। बाबर थ्री मैच 92, पंत टू मैच 53, हार्दिक पांड्या पांच मैच 44। लास्ट मैच में ही इनकी सबसे सॉलिड नॉक आई थी जो पाकिस्तान के सामने थी। In fact last to last match में अगर आपको याद हो एशिया कप का मैच था। विकेट्स में जरूर यहाँ पे भुवनेश्वर ने अच्छा किया, छह मैच दस विकेट, हार्दिक पांड्या पांच मैच आठ विकेट, नवाज तीन मैच चार विकेट, रवि अश्विन पांच मैच तीन, शाहीन शाह अफरीदी एक मैच तीन, नासिम शाह दो मैच तीन, अर्शदीप सिंह दो मैच तीन, शादाब खान तीन मैच तीन विकेट हेड टू हेड में। पिछले दो मैचेस अगर आप इनके स्टडी करोगे, दोनों एशिया कप के मैचेस हैं। इंडिया पाकिस्तान से हारा था पांच विकेट से एशिया कप में, एक मैच जीता भी था, लेकिन जो हारा था उसमें रिजवान 71, विराट 60, नवाज 42 और एक विकेट, रोहित 28, शादाब दो विकेट, ठीक है। जो जीता था इंडिया उसमें रिजवान 43, विराट 35, तो यही दो नाम आए, यहां भी यही दो नाम थे। जडेजा 35, हार्दिक पांड्या 33 और तीन विकेट, भुवनेश्वर चार विकेट, अर्शदीप दो विकेट, नसीम शाह दो विकेट, नवाज तीन विकेट। क्या देख रहे हो, नवाज की परफॉर्मेंस आ रही है रेगुलर, रिजवान की आ रही है, विराट की आ रही है, इनकी तो रेगुलर आ रही है हेड टू हेड में। अब हम बात करेंगे इंडिया के प्लेयर रोल्स देखेंगे दोस्तों, कौन से इतने सारे प्लेयर्स हैं। लेफ्ट हैंडेड प्लेयर इंडिया की टीम में बहुत कम है, अक्षर और ऋषभ पंत हैं। मुझे लगता है अक्षर खेलेंगे, शायद ऋषभ को स्टार्ट ना ही मिले। ये आपको सबके रोल्स दिख रहे हैं। इसमें आपको बता दूं श्रेयस अय्यर रिजर्व्स में है तो उन पर ध्यान ज़्यादा मत देना। रवि बिश्नोई रिजर्व्स में है, मोहम्मद सिराज रिजर्व्स में है और शार्दुल ठाकुर रिजर्व्स में है, ठीक है। ये प्लेयर स्क्वाड में नहीं है, रिजर्व्स में शामिल हैं। इंडिया की प्रोबेबल इलेवन, रोहित राहुल की ओपनिंग जोड़ी चलने वाली है। नंबर थ्री पे आएंगे विराट कोहली, नंबर चार पे आएंगे Surya Kumar Yadav, then Hardik Pandya, finishing में दिनेश कार्तिक और Axar Patel as left hand बल्लेबाज, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन खेलेंगे। फास्ट बॉलिंग में मोहम्मद शमी फुल फिट हो गए हैं, तो क्या शमी और हर्षल किस डेथ बॉलर को इंडिया खिलाएगी? शमी जाने जाते हैं पेस के लिए, हर्षल पटेल जाने जाते हैं स्लोअर वंस के लिए। पेस चाहिए इस ग्राउंड पे, लेकिन ग्राउंड बड़ा है, slower ones can also work, ठीक है। अब ये वो ग्राउंड नहीं है एशिया कप के जहां पे हर्षल पटेल की बॉल अगर कोई मार रहा है साठ सत्तर मीटर छक्के जाएंगे, वो हाथों में जाएंगे अब, ठीक है, ध्यान रखना। Bhuvneshwar right arm medium pace, leg spinner Yuzi Chahal और left arm fast Arshdeep Singh. Ravi Ashwin को टीम चाहे तो मौका दे सकती है।
प्रैक्टिस मैच में भारत ने क्या किया आपको ये बता दूं, प्रैक्टिस मैच में ऑस्ट्रेलिया को इन्होंने हराया। रोहित ने पंद्रह, राहुल ने सत्तावन किए, विराट ने उन्नीस, सूर्य कुमार यादव पचास, हार्दिक पांड्या दो रन, दिनेश बीस, लेकिन बॉलिंग में चार ओवर अश्विन ने किए विकेटलेस, भुवनेश्वर दो विकेट, हर्षल एक विकेट, मोहम्मद शमी एक ओवर करके तीन विकेट क्योंकि वो ट्वेंटियथ ओवर था, अर्शदीप एक विकेट, यूजी चहल एक विकेट। प्रैक्टिस में आपको पता है ग्यारह से ज़्यादा प्लेयर भी खिला सकते हो वार्म अप मैच में। ये है इंडिया के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो, यानी कि ये प्लेयर जहां भी खेले हैं टी ट्वेंटी, अभी आईपीएल में खेले हों, सैयद मुश्ताक अली जो भारत का डोमेस्टिक स्टेट वाइज टूर्नामेंट है उसमें खेले हों, भारत के लिए खेले हों, सारा रिकॉर्ड इंक्लूडेड है। रोहित शर्मा का रिकॉर्ड बोलता है भाई इकतीस की एवरेज है, ऋषभ पंत की बत्तीस की है, लेकिन जो दो मेन खिलाड़ी आपको दिख रहे हैं, इनफैक्ट तीन, विराट, राहुल और सूर्य कुमार यादव। विराट और राहुल की एवरेज बहुत अच्छी है, कंसिस्टेंट खिलाड़ी हैं। सूर्य कुमार यादव इनफॉर्म खिलाड़ी हैं, पिछला साल पूरा सूर्य कुमार यादव डोमिनेट करके आ रहे हैं, वर्ल्ड रैंकिंग में टॉप रैंकिंग पे है ये और मोहम्मद रिजवान, तो दोनों का ध्यान रखना। अभी हम बात करें यहाँ पे Hardik Pandya as allrounder important है, ऑस्ट्रेलिया में बॉलिंग भी करेंगे, बाकी बॉलिंग में काफ़ी विकेट्स निकालते हैं। यूजी चहल, भुवनेश्वर भी अच्छे हैं, लेकिन रिसेंट फॉर्म खराब रहा है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के कंडीशंस में आप बेहतर मानोगे कि भारत से करें, ठीक है। तो आप यहाँ पे सबका रिकॉर्ड देख सकते हो। हर्षल ने एक सौ पचपन मैच में बल्ले से भी ग्यारह सौ पाँच रन किए हैं, हरियाणा के लिए तो ओपनिंग भी कर रखी है डोमेस्टिक में, बाकी एक सौ पचासी विकेट भी है इनके पास, ठीक है। तो ये है स्टैट्स, फुल रिकॉर्ड आप देख सकते हो जिस प्लेयर का चाहो। बात करते हैं पाकिस्तान की। अच्छा, मैंने आपके लिए गिव अवे किया है, मैं आपको बताना भूल गया था, इस वीडियो में पाँच हज़ार का गिव अवे है। वो गिव अवे में आपको एक्सचेंज ट्वेंटी टू डाउनलोड करनी है, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बहुत अच्छी फैंटेसी एप्लीकेशन है, क्रिकेटर्स का स्टॉक मार्केट, ठीक है। और अपना फैंटेसी नेम आप वहाँ पे बनाओगे, हर कोई बनाता है, जैसे आप टीम नेम रखते हो वहाँ फैंटेसी नेम है। कमेंट जो भी करोगे नीचे डाल देना my fantasy name, exchange twenty two fantasy name और लिख देना। कल दस लकी ड्रॉ पे विनर निकलेंगे, सबको पाँच सौ रुपये दे दिए जाएंगे, ठीक है। कंडीशन यही है कि आप फोरकास्ट फैमिली के कोड यानी फोरकास्ट से होने चाहिए, जो मेरा रेफर कोड है फोरकास्ट, ठीक है। अभी बात करते हैं पाकिस्तान की टीम की। पाकिस्तान की टीम में भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्लेयर्स हैं, इनके एक प्लेयर इंजर्ड है फ़खर जमान। इंजरी कंसर्न एक और आया क्योंकि शान मसूद के बॉल लग गई प्रैक्टिस सेशन में, लेकिन अच्छी बात यह है कि शान मसूद अब फिट हो गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रॉब्लम इलेवन में रिजवान और बाबर मुझे ओपनिंग करते दिख रहे हैं, दोनों राइट हैंड बैट्समैन। नंबर थ्री पे शान मसूद, then Iftikhar Ahmed, then Khushdil और हैदर अली में से कोई एक, ज़्यादा चांस हैदर अली के लग रहे हैं। आसिफ अली एज फिनिशर, मोहम्मद नवाज, शदाब खान दोनों ऑलराउंडर हैं, स्पिन भी करते हैं, शाहीन, नसीम और हारिस रऊफ एज फास्ट बॉलर्स। इनके जो यहाँ पे प्रैक्टिस मैच था उसमें शान मसूद ने थर्टी नाइन किए थे, हैदर अली ने अठारह, शदाब ने चौदह रन और दो मैच में इनकी बॉलिंग आई थी क्योंकि भैया इन्होंने ना एक अफगानिस्तान के सामने मैच खेला था जिसमें इनकी बॉलिंग इनिंग्स कंप्लीट हो गई थी लेकिन मैच पूरा नहीं हुआ था। तो इनकी बॉलिंग में शदाब को दोनों मैच में एक एक विकेट, इफ्तिकार बाईस, चौदह रन आसिफ अली, मोहम्मद नवाज दस रन और एक विकेट, ठीक है, मोहम्मद वसीम दो विकेट, नसीम एक विकेट, चार ओवर दूसरे मैच में शाहीन ने किए दो विकेट और इसमें पूरे लाइन लेंथ बढ़िया डाली थी इन्होंने, हारिस रऊफ दो विकेट। कहीं ना कहीं ये आपको दर्शा रहा है कि क्या स्थिति इनकी प्रैक्टिस मैच में थी। इनके फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देखोगे तो रियलाइज होगा भाई रिजवान और बाबर, इनके दो खिलाड़ी फोर्टी प्लस एवरेज और कोई खिलाड़ी तीस प्लस एवरेज भी नहीं है।
ये दर्शाता है कि रिजवान और बाबर पे काफ़ी टीम निर्भर है, ये दोनों प्लेयर आपको कवर करने होंगे क्योंकि दोनों बड़े खिलाड़ी हैं और मैं ये काम करूंगा अभी, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इनके पास जो विकल्प हैं, बॉलिंग इनकी शानदार है, जैसे शादाब खान बढ़िया ऑलराउंडर हैं, मोहम्मद नवाज बढ़िया ऑलराउंडर है, हैरिस रऊफ, शाहीन शाह अफरीदी और थर्ड पेसर इनके होंगे या नसीम शाह या फिर मोहम्मद वसीम, दोनों बढ़िया हैं, लेकिन नसीम शाह ज़्यादा बिल्डअप में लग रहा है, खेलेंगे। बात करें मैचअप्स की, हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ मैचअप्स आपको दोस्तों देखने को मिलेगा। लोकेश राहुल नसीम शाह के आगे आउट हुए हैं, पता है कब? एशिया कप में, मेरे को अभी भी याद है। शाहीन शाह अफरीदी के आगे आउट हुए हैं, लास्ट वर्ल्ड कप आपने देखा होगा। शादाब खान के आगे एक गेंद खेली, उसी पे आउट हुए हैं। भैया लोकेश राहुल को तंग किया पाकिस्तान के बॉलर्स ने, लेकिन तंग की बात करूँ तो हैरिस रऊफ ने रोहित को एक बार, नवाज ने एक बार, शाहीन ने एक गेंद में रोहित को आउट। ये भी आपको दिख रहा है कि ये भी थोड़े तंग रहे हैं। विराट कोहली शाहीन पे एक बार आउट है, नवाज पे एक बार आउट है, इनको बढ़िया करना होगा। नवाज से संभल जाएं तो मुझे लगता है बढ़िया कर सकते हैं, इवन नवाज और शाहीन से। सूर्य कुमार नवाज पे एक बार आउट हुए हैं, नसीम पे एक बार आउट हुए हैं, ठीक है। हार्दिक पांड्या एक बार हैरिस रऊफ और मोहम्मद हसनैन पे आउट हुए हैं, ऋषभ पंत आउट हुए हैं शदाब पे दो बारी। देश का नॉर्मल सा मैचअप है, कुछ खास नहीं। दीपक हुडा का नसीम शाह के आगे एक बार विकेट है, सबका मैंने बता दिया। दीपक के जबकि खेलने के चांसेस बेहद कम हैं। पाकिस्तान के बल्लेबाज भारत के बॉलर्स के आगे, भुवनेश्वर कुमार ने एक बार बाबर को आउट किया है। I think if I am right ये एशिया कप का ये टॉप एज लग के कैच हुआ था। बाकी हार्दिक पांड्या ने दो बार रिजवान को आउट किया, इंटरेस्टिंग क्योंकि इनको यही आउट कर पाए हैं। फ़खर जमान यूजी चहल के आगे आउट हुए हैं, ठीक है, ये इंजर्ड हैं लेकिन ध्यान मत देना। इफ्तिकार अहमद आउट हुए हैं हार्दिक पांड्या के आगे, खुशदिल शाह आउट हुए हैं हार्दिक पांड्या के आगे, मोहम्मद नवाज भुवनेश्वर और अर्शदीप के आगे एक बार आउट है। आसिफ अली आउट हुए भुवनेश्वर और अर्शदीप सिंह पे, ठीक है। शादाब खान आउट हुए हैं भुवनेश्वर कुमार पे। अब कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट मेरी साइड से आपके लिए, जिसमें मैंने स्टैट्स लिखे हैं, रिकॉर्ड्स इन ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया के मैदानों में क्या रिकॉर्ड है, क्योंकि सिर्फ मेलबर्न के आपको वेन्यू पे पाकिस्तान के तो मैच ही नहीं दिख रहे, तो कहीं ना कहीं जानना इंपॉर्टेंट है। विराट कोहली ग्यारह मैच में फोर फिफ्टी वन रन ऑस्ट्रेलिया में, चौंसठ की एवरेज है, पाँच शतक, बढ़िया रिकॉर्ड है। रोहित नौ मैच में एक सौ इक्यासी एवरेज रिकॉर्ड है, लेकिन दो हाफ सेंचुरीज है सात इनिंग्स में, सात मैच में दो हाफ सेंचुरीज है, ठीक है। बाकी बाबर का रिकॉर्ड बढ़िया है, फिफ्टी सेवन की एवरेज, दो हाफ सेंचुरीज है तीन मैच में। राहुल का ठीक ठाक है, एक हाफ सेंचुरी। हार्दिक का नॉर्मल है, थर्टी नाइन की एवरेज है, लेकिन बल्लेबाजी कम मिली है। रिजवान तीन मैच पैंतालीस, इनका खराब है। दो हज़ार उन्नीस में ही ये मैच खेले थे दोस्तों, तब तक रिजवान ओपनिंग भी नहीं आ रहे थे। दो हज़ार बीस से जब से ये ओपनिंग आ रहे हैं, he has been number one batsman in world cricket. अब सूर्य सेन का कॉम्पिटिशन चल रहा है वर्ल्ड रैंकिंग में। बॉलिंग में यूजी चहल तीन मैच चार विकेट ऑस्ट्रेलिया के मैदानों पे, हार्दिक ने छह मैच में तीन, भुवनेश्वर तीन मैच दो, शाहीन शाह अफरीदी यहाँ एक मैच नहीं खेले, शादाब खान तीन मैच में जीरो विकेट, मोहम्मद शमी एक मैच में जीरो विकेट, ठीक है। शदाब का ध्यान देना कि वो दो मैच में बॉलिंग ही नहीं कर पाए थे तब। लेकिन एक प्लेयर हैरिस रऊफ, आपने नाम सुना होगा, आपको यहाँ इंटरनेशनली खेलते ज़्यादा नहीं दिखे, लेकिन मेलबर्न स्टार्स की टीम जो ये यहाँ लोकल खेलती है बिग बैश में, उनके लिए इस मैदान पे बहुत बढ़िया खेल चुके हैं और बहुत अच्छा ऑस्ट्रेलिया में उनका रिकॉर्ड है।
ये है एक्सचेंज 22 जिसका लिंक मैंने डाला हुआ है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। अगर आपने डाउनलोड नहीं किया, आप अपने साथ नाइंसाफी कर रहे हो। एक तो आज पाँच हज़ार का गिव अवे है, डाउनलोड करते ही पचास रुपये आपको बोनस मिल जाएगा। केवाईसी करो, पचास रुपये केवाईसी करते ही आपको और मिल जाएंगे जो फुल्ली यूजेबल है, मतलब आपको डिपॉजिट के बिना ही खेलने को मिल जाएगा। लेकिन भाई इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है? इंपॉर्टेंट बात आपके रूल्स। केवाईसी आपने आज अप्लाई कर देनी है, तभी आप इस गिव अवे के लिए एलिजिबल हो। पाँच हज़ार का गिव अवे है, पाँच सौ लोग, पाँच सौ रुपये मिलेंगे दस लोगों को। आपने बस कमेंट करना है। एक्सचेंज 22 में जब रजिस्टर करोगे फैंटेसी नेम मिलता है, आप में से बहुत लोग कर चुके हैं, जस्ट कमेंट करो, नीचे फैंटेसी नेम मेंशन कर दो। इंडिया पाकिस्तान की अब मैं बात करने वाला हूं दोस्तों। यहाँ पे जो पिक्स अवेलेबल है, इसमें जो आपको लगता है अच्छा करेगा उसे बाय करना, जो लगता है खराब करेगा सेल। मैंने यहाँ पे चार शेयर लिए हैं बाबर आजम के। यहाँ पे मैंने आपको बता दूं चार शेयर मोहम्मद रिजवान के भी लिए हैं, इनको आप इंश्योरेंस के साथ भी बैक कर सकते हो, बढ़िया प्लेयर्स हैं। बाकी विराट कोहली ऑप्शन है, सूर्य कुमार ऑप्शन है, मैंने ज़्यादा ट्रेडिंग नहीं करी है। हाँ, बॉलिंग में अच्छे खासे विकल्प आपको देखने को मिल रहे हैं। अर्शदीप सिंह के मैंने पांच शेयर यहाँ पे लिए हैं और दो शेयर मैंने सेल किए हैं भुवनेश्वर के। ये है मेरी पिक्स। मल्टी बैगर में आप दस रुपये से बहुत अच्छा जीत सकते हो। अगर आपको नहीं पता दोस्तों, आपको बता दूँ, ये है मल्टी बैगर। यहाँ पे मान लो आपने बाबर आजम पे दस रुपये लगाए, एक शेयर दस रुपये का है। अगर मैच में ये हाईएस्ट पॉइंट देते हैं तो इनका रिटर्न आपको मिल जाएगा, जो अभी दस रुपये से एक सौ अड़तीस रुपये बन रहा है। और यही मैं बताऊँ, शादाब खान पे दस रुपये से दो सौ चौरासी रुपये बन रहा है। ये है एक्सचेंज ट्वेंटी की खास बात। पचास रुपये तो आपको दोस्तों ऐसे ही मिल जाएंगे, दस दस रुपये पाँच प्लेयर पे लगा लेना, केवाईसी करते ही लगाओ जल्दी से। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कोड आपका फोरकास्ट है, नीचे आपको फ्लैश हो रहा है, कोड रखेंगे तभी गिव अवे और एक्स्ट्रा बेनिफिट्स के लिए एलिजिबल रहेंगे। बात करता हूँ यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग कैटेगरी की। रिजवान, दिनेश कार्तिक, ऋषभ पंत, मोहम्मद हैरिस। मोहम्मद हैरिस खेलते भी हैं तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, हालांकि ओपनर हैं। हाँ, अगर खेलते हैं तो ले लेंगे, क्योंकि वो फिर मोस्ट लाइकली रिजवान नहीं खेलेंगे। बट प्रॉब्लम ये है कि ऐसा होने ही नहीं वाला, ज़्यादा सोच विचार करने की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि रिजवान खेलेंगे, मेन खिलाड़ी हैं, कोई रीज़न नहीं बनता इनको बाहर करने का। रिजवान को मैं लेकर चलूँगा जो ओपनिंग भी देंगे। भले ही दिनेश खेले, भले ही पंत खेले, मेरी टीम में नहीं रहेंगे क्योंकि ये लोअर ऑर्डर में आते हैं, यानी कि फिनिशिंग करते हैं जनरली। तो मैं इन दोनों को टीम में नहीं लूँगा, मोहम्मद रिजवान को ही टीम में लेकर चलूँगा। विकेट कीपिंग में सोच विचार का ऑप्शन नहीं है। 2019 के बाद से, 2020 से इनफैक्ट स्टार्ट से बेस्ट खिलाड़ी रहे हैं बल्लेबाजी में, ये बेस्ट से बेस्ट। ऑस्ट्रेलिया में तीन मैच में पैंतालीस रन ही है, लेकिन वो इसलिए क्योंकि ये 2019 का रिकॉर्ड था। अब ये वर्ल्ड में बेस्ट प्लेयर बन चुके हैं, एवरेज भी अच्छी है। बल्लेबाजी में दोस्तों आपको सबसे ऊपर मिल रहे हैं सूर्य कुमार यादव मुस्कुराते हुए। और ये भाई ये ऐसा खिलाड़ी है कि अगर यहाँ पे बल्लेबाजी कर रहा है, इनके पास यहाँ पे शॉट है, इनके पास यहाँ पे शॉट है, इनके पास यहाँ भी शॉट है और स्ट्रेट बाउंड्रीज बड़ी हैं, तो भैया सूर्य कुमार यादव एक ऐसे प्लेयर हैं जो कि कामयाब हो सकते हैं इस ग्राउंड पे। He is my first choice in बल्लेबाजी along with Virat run machine Kohli. Gap finding आपको याद होगा, मेलबर्न का बड़ा ग्राउंड, गैप फाइंडिंग चलती है, सीधे हिट्स अच्छे अगर आप लगा सकते हो तब अब एकदम सीधा लगाओ, क्योंकि गैप्स हैं दोस्तों। आप समझो अगर ये इतना बड़ा ग्राउंड है, यहाँ फील्डर है, यहाँ फील्डर है लॉन्ग ऑन लॉन्ग ऑफ पे, लेकिन विराट कोहली अगर स्ट्रेट डाइव मार रहे हैं सीधा तो वो रन कर सकते हैं, जो उनके पास अच्छा शॉट है। के एल राहुल बाबर आजम में पहली चॉइस बाबर आजम। क्यों पहली चॉइस बाबर आजम? क्योंकि भाई again gap finder, gap finder तो राहुल भी है, लेकिन बाबर पे काफ़ी टीम रिलाई करती है, कैप्टन है टीम के, टिक कर खेलते हैं। तो ये तीनों खिलाड़ी आपको चाहिए ही चाहिए। राइट हैंड बैट्समैन है तीनों, लेकिन तीनों इनफॉर्म आ रहे हैं। के एल राहुल प्रैक्टिस मैच में फिफ्टी किया, इनको भी लेके चलना ही अच्छा रहेगा क्योंकि बड़े खिलाड़ी हैं और डेफिनेटली मैं इनको भी पिक करने की कोशिश करने वाला हूं अपनी टीम में, ठीक है। तो इनको भी पिक करके चलते हैं। लेकिन इनका पाकिस्तान के सामने रिकॉर्ड ख़राब है, लेफ्ट आर्म फास्ट के आगे थोड़ा सा स्ट्रगल कर जाते हैं। अगर आपको आईपीएल याद है, ट्रेंट बोल्ट ने इनको आउट किया था। अगर आपको यहाँ पे बताऊँ तो इनको शिकार कर सकते हैं शाहीन शाह अफरीदी, ध्यान रखना। सेम चीज़ रोहित शर्मा की, शाहीन शाह अफरीदी से थोड़ा तंग हो सकते हैं। हालांकि रोहित शर्मा की आज तारीफ की बात है, डेढ़ घंटा इस बंदे ने आज प्रैक्टिस करी है ऑप्शनल सेशन ने। कप्तान लीडिंग फ्रॉम फ्रंट, काबिले तारीफ, क्योंकि वन एंड हाफ आवर अकेले बल्लेबाजी करी है। जिताना चाहते हैं वर्ल्ड कप भारत को, तो उम्मीद करूंगा रोहित की ये जो मेहनत है वो काम में दिखे। लेकिन फिलहाल मैं टीम में नहीं ले पाऊंगा, ना ही मैं फ़खर ज़मान को टीम में ले पाऊंगा, क्योंकि भाई आगे विकल्प बहुत है। फ़खर ज़मान तो चलो इंजर्ड ही हैं, इनकी बात करने की ज़रूरत नहीं। शान मसूद, ये बंदा भाई गेम चेंजर है, ये बंदा टिक के खेलने वाला प्लेयर है, लेफ्ट हैंड बल्लेबाज है, लेकिन उसके लिए फिर आपको पाकिस्तान से एक अर्ली विकेट चाहिए ताकि ये छः आठ ओवर में आ जाए। रिजवान या बाबर जल्दी आउट होते हैं तो शान मसूद आपके लिए गेम चेंजर बन सकते हैं, फोर मेंबर या मिनी ग्रैंड लीग की पिक कर सकते हो, ठीक है। आसिफ अली एज फिनिशर खेलते हैं, इतना नीचे आते हैं कि मैं ले नहीं रहा। श्रेयस अय्यर रिजर्व्स में, हैदर अली अगर खेलते हैं टू से थ्री डाउन में नहीं स्टार्ट कर पाऊंगा इनके साथ, हालांकि तगड़े प्लेयर हैं। सेम खुशदिल शाह, हैदर अली एक ही प्लेयर खेलेगा, मैं नहीं लूंगा जो भी खेलता है, ठीक है। ऑलराउंडर्स में मुझे हार्दिक पांड्या भाई चाहिए ही चाहिए। पीयूष भाई क्यों चाहिए ही चाहिए आपको हार्दिक पांड्या? भाई आप समझो यार, अच्छा खासा प्लेयर है, फास्ट बॉलिंग करता है। एशिया कप में जो भारत ने मैच जीता था उसमें इन्होंने पाकिस्तान के तीन विकेटें भी ली थी, लगभग तीस के करीब नॉट आउट भी मार दिए थे, जो छक्का मार के मैच जिताया था इन्होंने मिड विकेट की तरफ। काबिले तारीफ खिलाड़ी, एनसीए में थोड़ा सा आराम करके आ रहे हैं, ओवर भी एक्सपेक्ट करता हूँ, रन्स भी एक्सपेक्ट करता हूँ। देन आते हैं पाकिस्तान के वो खिलाड़ी जिन्होंने इंडिया को लास्ट दो मैचेस में बहुत तंग किया। नवाज, एक मैच में गेंदबाजी से, एक मैच में बल्लेबाजी से। नवाज इज़ अ प्लेयर जो कि बहुत अच्छे रन्स कर सकते हैं, लेकिन इनको बहुत नीचे बल्लेबाजी मिलती है, फिनिशिंग में कई बार भेज दिया जाता है, बट गेंदबाजी इनकी की है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स एक प्लेयर जब होता है वो राइट हैंड बैट्समैन को अच्छी खासी बॉलिंग करता है। भारत की पूरी टीम राइट हैंड बल्लेबाज से है, पंत को वो खिलाएंगे नहीं यही लग रहा है, और अक्षर पटेल फाइव डाउन पे है, ठीक है। बाकी Shadab Khan leg spinner, again leg spinner भी बॉलिंग करता है राइट हैंडर्स को, तो दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। देन अक्षर पटेल है left arm orthodox again from Indian team. ज़रूर लेफ्ट हैंडेड प्लेयर आपको देखने को मिल रहे हैं पाकिस्तान की टीम में, लेकिन अक्षर पटेल की फॉर्म बहुत अच्छी है और रन्स भी करते हैं, ग्राउंड भी बड़ा है, ध्यान रखना।
इफ्तिकार अहमद और दीपक हुडा काफ़ी नीचे आएंगे, ठीक है, ध्यान मत देना, दीपक हुडा तो खेलने नहीं वाले। इफ्तिकार नीचे नहीं है वैसे यार, टू से थ्री डाउन आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। ऑफ स्पिन करते हैं, बॉलिंग मुझे ज़्यादा लग नहीं रहा करेंगे। ऑस्ट्रेलिया में रिकॉर्ड डिसेंट है, इन्होंने ऑस्ट्रेलिया को फिफ्टी मारी थी, मुझे याद है आपने जब स्टार्ट किया था खेलना। लेकिन आपको बता दूं मुझे यहाँ पे इन तीनों में से ही कोई विकल्प चाहिए। अगर आप राहुल को छोड़ते हो तो आप तीनों को ले सकते हो, अदरवाइज़ यहाँ पे आप नवाज, शदाब और अक्षर में से जिस प्लेयर को चाहो उसको ले सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पे शदाब और नवाज दोनों को लिया हूँ, लेकिन एक प्रॉब्लम आ गई, यहाँ पे फास्ट बॉलर कमी पड़ सकती है फिर हमें, ठीक है, क्योंकि आगे विकल्प में हमारे पास शाहीन शाह अफरीदी जैसा गेंदबाज है, तेज़ गेंदबाज विकेट टेकर, हारिस रऊफ तेज़ गेंदबाज wicket taker, Shaheen Shah Afridi form में लौट के आ रहे हैं, भारत के आगे रिकॉर्ड अच्छा है इसलिए मैंने लिया है। मोहम्मद शमी ने एक ओवर डाला प्रैक्टिस मैच में, तीन विकेट निकाले, लग रहा है खेलेंगे इनमें से और हर्षल में से कौन खेलता है देखना होगा, बट मैं अभी इनमें से किसी को नहीं ले रहा हूँ। मैं ले रहा हूँ हारिस रऊफ को, जो कि again fast bowler from Pakistan, wicket taker है, मेलबर्न के लिए बहुत खेले हैं, मेलबर्न स्टार्स की टीम में, बिग बैश में, इसी ग्राउंड पे जानते हैं ग्राउंड को। और अगर मैं आपको बताऊं तो पेस के साथ गेंदबाजी करते हैं, ये ग्राउंड पे अच्छा रिकॉर्ड है इनका। देन दोस्तों यहाँ पे भुवनेश्वर कुमार, मैं इनको नहीं ले रहा हूँ, हालांकि लास्ट दो मैचेस में जो एशिया कप ने इनफैक्ट इंडिया ने हराया था पाकिस्तान को, उस वाले मैच में चार विकेट इन्होंने निकाले थे, तो कहीं ना कहीं भुवनेश्वर को बैक कर सकते हो। मैं गया हूँ proper genuine death bowler Arshdeep Singh के साथ, जो कि भारत के लिए लेफ्ट आर्म फास्ट हैं, सेकंड ओवर कर सकते हैं मैच में और फिर फोर्थ ओवर करके मोस्ट लाइकली डेथ में आएंगे। Yuzi Chahal as leg spinner खेल सकते हैं, Harshal Patel may be as death bowler खेले, और अगर हर्षल एज डेथ बॉलर खेलते हैं और इंडिया की बॉलिंग होती है तो नवाज आउट हर्षल इन, मैं ये कंडीशन में कर सकता हूँ, ठीक है, या इवन राहुल आउट कर सकता हूँ उस कंडीशन में मैं। बॉलिंग में दोस्तों शाहीन शाह अफरीदी, हारिस रऊफ दोनों को मैंने टीम में ले लिया, मोहम्मद शमी को मैं नहीं ले रहा, भुवनेश्वर को नहीं ले रहा, अर्शदीप को ले रहा हूँ। लेकिन नॉलेज के लिए बता दूं कि यूजी चहल बड़े ग्राउंड पे इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। बाकी मोहम्मद वसीम में और नसीम शाह में मोस्ट लाइकली नसीम शाह खेलेंगे, मोहम्मद पास ये एडवांटेज है, थोड़ी सी बल्लेबाजी भी करते हैं। ठाकुर साहब भाई रिजर्व्स में है, अश्विन लग नहीं रहा खेलेंगे भी तो मैं ज़्यादा ध्यान नहीं दूंगा। उस्मान कादिर, रवि बिश्नोई, शाहनवाज दहानी नहीं खेलेंगे, कादिर बाहर हो गए हैं, बिश्नोई काफ़ी हद तक आपको बता दूं कि रिजर्व्स में शामिल है, पसंद बहुत है बट नहीं खेलेंगे। बेसिकली यहाँ पे बचे केवल और केवल अर्शदीप सिंह। ये बनती है मेरी टीम। हो सकता है कि मैं इसमें राहुल को ड्रॉप करके एक एडिशनल बॉलर ले लूँ, ये मुझे जब पिच का अंदाज़ा और लग जाएगा मैच से पहले मैं आपको बता दूंगा। सात हज़ार लाइक की एम सुबह छः बजे से पहले अगर हो जाता है, या इवन चलो सात बजे लगा लेते हैं, तो आपके लिए ज़रूर ग्रैंड लीग की special video with extra stats. मैं ये नहीं कह रहा स्टैट्स और नहीं मिलेंगे, वो भी मिलेंगे, ठीक है। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के जो विकल्प निकल के आ रहे हैं, देखो रिजवान और बाबर पाकिस्तान की कमन है ये दोनों, ठीक है। बल्लेबाजी में इन दोनों को आप कर सकते हो क्योंकि ये ओपनिंग पे आएंगे और रिजवान विकेट कीपर भी हैं। विराट कोहली भारत से और हार्दिक पांड्या यहाँ पे ऑप्शन है अगेन आपके लिए इंडिया से, क्योंकि ऑलराउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है और मुझे लगता है कि बल्लेबाजी के साथ गेंदबाजी भी दे रहे हैं, ओवर करेंगे ऑस्ट्रेलियन कंडीशंस में, इसलिए मैंने कैप्टनसी हार्दिक को दी है।
वाइस कैप्टनसी मैं यहाँ पर रिजवान को दे रहा हूँ। दोस्तों आप चाहो विराट कोहली को भी दे सकते हो। रिजवान ने भारत के सामने तीन मैच में दो अर्धशतक किए हैं, बहुत बढ़िया। इनफैक्ट 196 रन है तीन मैचेस में और एक मैच में 40 है, ठीक है। तो ये अच्छा ही करते हैं भारत के सामने, तो इनको इसलिए मैंने वीसी किया है। और अगर आउट हो भी जाते हैं जल्दी, मान लो दोनों बाबर रिजवान हो गए, लेकिन एटलीस्ट मुझे रिजवान का कुशन मिलता है विकेट कीपिंग का, इसलिए कप्तानी हार्दिक पांड्या, वाइस कैप्टन से रिजवान। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से कुछ हेल्प हुई। अगर आपको हुई है हेल्प तो कर दीजिए फटाफट लाइक दोस्तों, क्योंकि बहुत मेहनत करी आपके भाई ने। अभी नेक्स्ट मैच श्रीलंका का है, वो भी वीडियो आ जाएगी दो से ढाई घंटे में, लेकिन यार लाइक जरूर कर देना, वीडियो को शेयर करना अपने फ्रेंड से। इंडिया पाकिस्तान का मैच है, पाँच हज़ार का आपका गिव अवे, कमेंट में ज़रूर मेंशन करना है फैंटेसी नेम। चलिए अगली वीडियो में आपको मिलता हूँ, बहुत सारा वर्ल्ड कप के मैचेस अच्छे जाए इसी कोशिश में। और यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना नहीं भूलना, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, टॉप के कमेंट में है, नहीं भूलना।